दोस्तो हमारे प्यारे भारत वर्ष में जहां एक और हिमाला है तो ही तीनों और समंद्र से घिरा हुआ है यानि कि भारत की जादतर सीमाई समंद्र तटिये छितर हैं इन समंद्री तटो में भारत के नौ राज और चार केंदर सासित परदेश की सीमाई समंद्र तटको छूत जहां भारत की पूरु में बंगाल की खाडी तता दच्छिन में हिंद महासागर वहीं पश्टिम में अरब सागर हैं। तो आए दोस्तो आज हम जानेंगे अरब सागर के बारे लिए कुछ महत्पुन जानकारी एवंग दिल्चस्पे बाते हैं। दोस्तो अरब सागर हिंद महा सागर के पस्तिमी छोर में 38,62,000 वर किलूमेटर के छेतरफल में फैला हुआ है। दोस्तो अरब सागर को भारत वर्ष में सिंदू सागर के नाम से भी जाना जाता है। वहीं प्राचिन काल में अरब के कुछ लोग इस सागर को भारत के सागर के नाम से भी जाना जाता था। समुद्री रास्ते का इस्तमाल अरब के वैपारी भारत में वैपार करने के लिए उप्योग करते थे। जिस कारण से धिरे धिरे इस सागर को अरब सागर के नाम से जाने जाना लगा। और यह नाम परसिद्ध हो गया और अंदता इस सागर का नाम अरब सागर पड़ गया आज वर्तमान में यह मार्ग भारत और अरब और यूरोप के बीच समुद्री मार्ग का महत्पूर्ण हिसा है जो कि विश्व के सबसे महत्पूर्ण व्यस्त जल्ली मार्गों में से एक है दोस्तो अरब सागर की अधिक्तम चोड़ाई 1490 माईल से है यानि की 2400 किलो मीटर और इस सागर की अधिक्तम गहराई 4662 मीटर है यह एक तिर्भुचकार सागर है जो की दच्छिन से उत्तर की और करमशह छोटा होकर फारस की खाड़ी से जाकर मिलता है दोस्तो जहां अरब सागर के उत्तर में इरान पाकिस्तान जैसे देश इस्थित है तो ही पस्षिम में ओमान यमन सेयुक्त अरब अमिरात जैसे कई छोटे देश सामिल है दोस्तो यह सागर पस्षिम में अफ्रीका के कुछ आंतरिक भाग से लेकर अरब के प्रायदिब तक उत्तर में इरान और पाकिस्तान पुर्व में भारत और दच्छिन में हिंद महा सागर के शेज भाग से घिरा हुआ है अरब सागर में मिलने वाली भारत की कुछ परमुख नदिया दोस्तो सिंधु नदी जो की भारत की सबसे परमुख नदियों में से एक है जो की अरब सागर में जाकर ही मिलती है जिस वज़से इस सागर को सिंधु सागर के नाम से भी जाना जाता है इसके अलावा दच्छिन में भारत की, लुना नदी, साबरमती नदी, महा नदी, नर्मदा नदी, तापती नदी इसके अलावा अनेको छोटे बड़े नदिया इस अरप सागर में आकर गिरती हैं अरब सागर में मुख्रिप से दो महत्पूर्ण साखाएं हैं दच्छिन में एडान की खाड़ी और उत्तर में ओमान की खाड़ी अरब सागर की जलवाई मौन्शूनी है बसंत में जहां समुद्र के सता का हवा का निमतम तापमान लगवक 24 डिगरी सिंडिगरेट के समीप रहता है वहीं इसका अधिक्तम तापमान जून से लेकर नौंबर तक 28 डिगरी सिंडिगरेट तक हो जाता है दोस्तो इस सागर में पाई जाने वाली समंदर जिवों की अगर बात की जाए तो इन में से मुक्रुप से मचलियां टुयाना, शुडान, बिल फिस, वाहू, सार्क, लेसंड फिस और मुन फिस सम्मिलित है तथा कुछ अने बुलू वेल भी इस सागर में पाया जाता है तो दोस्तो ये था अरब सागर के बारे में कुछ महत्पुन जानकारी आसा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगला वीडियो आपकिस टॉपिक्स पर देखना चाहेंगे कमेंट करकर हमें जरूर बताएं दोस्तो आप अगर हिंद महासागर, परसांत महासागर, अटलांटिक महासागर, अंटार्टिका महासागर के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड़ेड है लिंक डिस्क्रेप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो विजिटिंग कर सकते हैं